Hello traders, my name is Santosh and welcome to my YouTube channel Big Breakout Stocks. So आपने ये वाला वीडियो नहीं देखे हो जिसमें मैंने बताया है मोदी जी इलेक्ट होते हैं जिसका चांसेस तो ज़्यादा है, तो फोर्थ जून को इलेक्शन का रिजल्ट आ रहा है। सो इसमें मोदी जी इलेक्ट होते हैं तो ये टॉप फिफ्टी स्टॉक्स जो कि रॉकेट के तरह भागेंगे पाँच साल के अंदर। सो आपने ये वाला वीडियो नहीं देखे हो तो आप चैनल में विजिट करके ये वाला वीडियो देख लीजिए। एंड अभी मैं जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाला हूँ ये स्टॉक भी इस टॉप फिफ्टी कंपनी में से एक ही स्टॉक है। सो, इस स्टॉक को मैं इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि एक सपोर्ट एरिया था उसका एंड सपोर्ट एरिया के आसपास आकर के अभी ऊपर जाने की तैयारी में है। सो, चलिए technical एनालिसिस करते हैं उस स्टॉक का एंड अच्छे से समझते हैं। एंड एक चीज़ और, technical एनालिसिस करने से पहले मैं उसका fundamental एनालिसिस करके भी दिखाऊंगा। एंड चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए। एंड वीडियो को लाइक नहीं किए तो एक वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। सो चलिए स्टॉक का नाम जानते हैं एंड fundamental technical एनालिसिस भी उसका करते हैं। सो गाइस, स्टॉक का नाम जानने से पहले फर्स्ट उसका fundamental एनालिसिस कर लेते हैं। एंड मार्केट कैपिटलाइजेशन यहाँ पे देख सकते हो आप 76,240 करोड़ का है एंड पीई मात्र 13 का पीई है एंड आरओसीई यहाँ पे देख सकते हो 32 के आसपास है एंड आरओई देख सकते हो यहाँ पे 24 के आसपास है एंड करंट प्राइस इसका देख सकते हो 260 का करंट प्राइस है। एंड यहाँ पे देख सकते हो इसने लो बनाया था 104 का एंड हाई बनाया था 286 का, मीन्स इसके हाई के आसपास ही है उसका। सो, यहाँ पे सेल्स देख सकते हो गाइस इक्कीस हज़ार करोड़ का सेल्स है एंड यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी देख सकते हो 5770 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है। And change in promoter holding zero है यहाँ पे देख सकते हो। एंड प्रॉफिट ग्रोथ भी देख सकते हो यहाँ पे 23% का profit growth. And promoter holding जो कि इंपॉर्टेंट है यहाँ पे देख सकते हो प्रमोटर होल्डिंग 60.8% का प्रमोटर होल्डिंग है। सो, ये तो था कुछ fundamental एनालिसिस। एक बार हम जो भी इन्वेस्टर ग्राफ है एक बार वो भी देख लेते हैं। सो, ये है गाइस उसका इन्वेस्टरों का डाटा एंड यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे 60.79% का प्रमोटर होल्डिंग है, मीन्स कंपनी के ओनर के पास अभी 16.79% का स्टेक है। एंड यहाँ पे देख सकते हो F I I, F I I M पे सिक्स परसेंट था, seven percent, six percent, eight percent, nine percent and F I I के पास अभी स्टेक देख सकते हो twelve point six zero percent है। सो एफ आई आई के पास स्टेक यहाँ पे ज़्यादा है एंड देख सकते हो अभी डी आई आई के पास भी फोर्टीन परसेंट का स्टेक है एंड सिर्फ पब्लिक के पास यहाँ पे twelve point five one percent का स्टेक है। सो ये तो आपको पता है जो अच्छा कंपनी है पब्लिक के पास सबसे कम स्टेक रहता है। सो इससे पता चलता है कि ये कंपनी अच्छा है। सो एक बार हम उसका जो भी है बैलेंस शीट भी चेक कर लेते हैं। सो बैलेंस शीट यहाँ पे आप देख सकते हो, रिजर्व कैपिटल भी देख सकते हो गाइस। कंपनी के पास 25,000 करोड़ का रिजर्व कैपिटल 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 है। एंड यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी देख सकते हो, कंपनी के पास अभी भी इन्वेस्टमेंट अमाउंट वन थाउजेंड करोड़ के आसपास है। सो एक बार प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट भी देख देख लेते हैं। एंड सेल्स इंक्रीज हो रहा है। एंड यहाँ पे आप देखोगे नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट देख सकते हो गाइस, ये नेट प्रॉफिट, ठीक है। सो ये है नेट प्रॉफिट। सो कंपनी का जो भी बैलेंस शीट वो अच्छा खासा बैलेंस शीट है, ठीक है। एंड ये वाला भी पढ़ सकते हो, ठीक है। सो चलिए एक बार उसका technical analysis भी करके देख लेते हैं। सो गाइस कंपनी का नाम, सो गाइस कंपनी का नाम है NMDC। And ये जो मैंने टॉप 50 कंपनी इसके पहले जो वीडियो अपलोड किया था, top 50 company Modi ji election में आते हैं 2024 को आते हैं। सो ये जो टॉप 50 कंपनी है वो रॉकेट बना है, बनने वाला है। उन टॉप 50 कंपनी में से इस कंपनी का नाम भी था। सो ये अभी ऑल टाइम आपको पता होगा, मैं मेरे चैनल पे ज़्यादातर all time high stocks discuss करता रहता हूँ, लेकिन ये ना ऑल टाइम हाई का स्टॉक नहीं है, उसका इसका ऑल टाइम हाई 286, 286 के आसपास इसका ऑल टाइम हाई का प्राइस है, लेकिन अभी ये ट्रेड कर रहा है 260 के आसपास। सो ये अभी ऑल टाइम हाई से नीचे है। सो इस स्टॉक को मैंने क्यों पिक किया, क्योंकि ये उसका एक क्रूशियल सपोर्ट, यहाँ पे देख सकते हो उसका एक क्रूशियल सपोर्ट है। एंड यहाँ पे ये ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट देने के बाद ऊपर गया था, फिर आया था रिटेस्ट के लिए, एंड यहाँ से रिटेस्ट लेकर के फिर ऊपर गया था। एंड इस बार ये जो रिटेस्ट लिया था ये फेल हुआ, डायरेक्ट फिर से आया। एंड ये जो सपोर्ट था एक बार, दो बार एंड तीसरा बार यहाँ से सपोर्ट लेकर के जा रहा है। एंड यहाँ पे देख सकते हो ये जो कैंडल था उस कैंडल को भी ब्रेक करके क्लोज कर चुका है एंड एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल यहाँ पे देख सकते हो। सो, यहाँ पे ये स्टॉक इसका हाई ब्रेक करता है तो आप इसके लो मार्क करके इस स्टॉक में पोजीशन ले सकते हो। हो सके तो इस बार ये जो इसका हाई है इस हाई को ब्रेक करके और ऊपर जा सकता है। एंड उसका जो ऑल टाइम हाई है मैं अभी दिखा देता हूँ वीकली टाइम फ्रेम में उसका ऑल टाइम हाई, इसको भी ब्रेक कर सकता है। सो, एक बार मैं ऑल टाइम हाई भी मार्क कर लेता हूँ। एंड यहाँ पे देखोगे सो, हाँ अभी आप देख सकते हो यहाँ पे सो वीकली टाइम फ्रेम में ये रिटेस्ट बार बार यहाँ से ले रहा है क्योंकि एक क्रूशियल सपोर्ट है। सो, यहाँ पे मंथली टाइम फ्रेम में अच्छे से दिखेगा, वीकली टाइम फ्रेम में क्योंकि ये थोड़ा डिस्टेंस जो है ना आ, देख सकते हो ये जो था ऑल टाइम हाई 2010 यानी 10 14 साल के बाद यहाँ पे 2009 देख सकते हो, 2009 एंड 2014 यहाँ पे हाई बनाया था।
एंड ये जो ऑल टाइम हाई दिख रहा है गाइस, वो जो मैंने डाटा दिखा था स्किनर डॉट इन में 286 के आसपास था, लेकिन वो जो data I think within a year था। सो, ये जो देखा रहा है life time all time high, यहाँ पे देख सकते हो फोर फाइव फिफ्टी के आसपास है ऑल टाइम हाई। सो यहाँ से ये STOCK जाएगा तो डायरेक्ट यहाँ तक आ सकता है, क्योंकि ये जो उसका है ऑल टाइम हाई का रेजिस्टेंस है यहाँ पे। सो, ये STOCK यहाँ से जाएगा तो ऑल टाइम हाई की तरह जा सकता है। एंड यहाँ पे आप आर एस आई को नोटिस करोगे तो ये R S I monthly time frame में आया था, फिर यहाँ से जा रहा है सपोर्ट लेकर के फिर से जा रहा है। सो वॉल्यूम भी देख सकते हो, अच्छा खासा वॉल्यूम भी लास्ट कुछ महीने में अच्छा खासा वॉल्यूम भी आ रहा है, बाइंग आ रहा है। सो, मैंने तो fundamental analysis करके डाटा दिखा दिया क्या क्या है एफ I I का एंड डी I I का। सो, आपके भी जो भी ट्रेडिंग स्टाइल है उसके हिसाब से आप STOCK पिक कर सकते हो। सो, आज के लिए इतना था गाइस, हम मिलते हैं और एक नए वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए।